महीना परिश्रम का, बड़े संघर्ष का। No one is to blame for your future situation but yourself. If you want to be successful then become successful. अर्थात मनुष्य स्वयं ही अपना भाग्य करता होता है। अपना भविष्य स्वयं बनाना यह अपने ही हाथ में होता है। इसीलिए दूसरों को दोष देने की अपेक्षा मनुष्य ने अपने कर्म पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। नमस्कार, मैं astroguruma drjyotijoshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम मई 2023 महीने के राशि भविष्य को समझ रहे हैं। उसमें आज हम कर्क राशि के जातकों के लिए यह महीना कैसा रहेगा इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने के ग्रह स्थिति का हम शास्त्रोक्त विश्लेषण करने वाले हैं। साथ ही वीडियो के अंत में मैं आपको इस महीने करने वाले विशेष उपाय भी बताने वाली हूँ, इसीलिए वीडियो को अंत तक देखें। व्यक्तित्व की दृष्टि से विचार करें तो अत्यंत संवेदनशील लोगों के राशि के रूप में कर्क राशि की विशेष पहचान है। कई बार आप भावना के अनुसार निर्णय लेते हैं जो आपके लिए बाद में परेशानी का कारण बनते हैं। इसीलिए व्यक्तित्व की दृष्टि से उचित निर्णय लेना यह आपकी इस महीने की प्रथम आवश्यकता होगी। इस बात को कर्क जातकों ने मुख्य रूप से ध्यान में लेना चाहिए। धन, परिवार, वाणी की दृष्टि से विचार करें तो कर्क राशि के लिए रविदेव की स्थिति महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि वे आपके धनेश हैं। उनकी यात्रा आपके कर्म स्थान से शुरू है। महीने के दूसरे पखवाड़े में वे राशि परिवर्तन कर आपके लाभ स्थान में प्रवेश करेंगे। महीने के प्रारंभ में वे उच्च अवस्था में भी है। संक्षेप में रविदेव आपसे कह रहे हैं कि महीने के प्रथम पखवाड़े में अच्छा कर्म करें और दूसरे पखवाड़े में उसके उचित फल प्राप्त करें। इस स्थिति को ध्यान में लेकर आपने इस महीने के कामों की योजना बनानी चाहिए ताकि अधिक से अधिक सफलता आपको प्राप्त हो सके। पराक्रम एवं परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो कर्क राशि के लिए बुधदेव की स्थिति महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि वे आपके परिश्रमेश है। वे वक्री अवस्था में आपके कर्म स्थान में विराजमान है, जिस कारण इस महीने आप अत्यंत कर्म प्रधान रहने वाले हैं। आप अतिरिक्त परिश्रम करेंगे, अतिरिक्त कार्य करेंगे। जो उद्देश्य आपने निश्चित किया है उस दिशा में आप आगे बढ़ते रहेंगे। संक्षेप में यह महीना आपके लिए बड़े परिश्रम का रहेगा, उसका पूरा लाभ उठाइए।
वास्तु, वाहन, भूमि, सुख शांति की दृष्टि से विचार करें तो कर्क जातकों के लिए यह काल सामान्य रूप से शुभ कहा जा सकता है, लेकिन नई वास्तु का विचार ना करना ही आपके लिए उचित रहेगा, क्योंकि गुरुदेव अर्थात आपके भाग्येश की दृष्टि भले ही आपके चतुर्थ स्थान पर हो, लेकिन गुरु और राहु के गठबंधन के प्रभाव स्वरूप वास्तु के चयन में चूक होना, अनुचित निर्णय लिए जाना जैसे प्रभाव हो सकते हैं। इसीलिए आप इस महीने केवल वास्तु देख सकते हैं, लेकिन व्यवहार ना करें। पुरानी वास्तु से आपको सौख्य प्राप्त होगा, माता जी से प्रेम मिलेगा, सुख शांति प्राप्त होगी, लेकिन नई वास्तु का विचार अभी न करें, यह सलाह दी जाती है। सर्व ज्योतिष प्रेमी आणि अभ्यासकांसाठी एक परिपूर्ण ज्योतिष बनण्याची सुवर्ण संधी चालून आली आहे. ज्योतिष महासंमेलन दिनांक अकरा आणि बारा जून दोन हजार तेवीस रोजी पुण्यातल्या पावनभूमीत हॉटेल प्रेसिडेंट प्रभात रोड इथे हे महाअधिवेशन होत आहे. या अधिवेशनात सहभागी होण्यासाठी आपल्याला आधी नाव नोंदणी करावी लागेल. त्यासाठी शुल्क आहे केवळ अठराशे रुपये आणि वीस एप्रिल पूर्वी नोंदणी केल्यास मिळेल दोनशे रुपयाची मोठी सवलत. विशेष प्रतिनिधी किंवा समिती सदस्य म्हणून नाव नोंदणीसाठी अनुक्रमे एक्केचाळीसशे आणि पंचवीसशे रुपये शुल्क असेल. अशा सदस्यांचा होईल मान्यवरांच्या हस्ते शाल, श्रीफळ आणि स्मृतिचिन्ह देऊन सन्मान. सर्वांसाठी असेल चहा, नाश्ता, भोजन, हाय टी. मग उशीर कशाला? Nine eight five double zero nine eight six double eight या नंबरवर फोन पे, जी पे करून आपली नोंदणी निश्चित करा आणि महाअधिवेशनात सहभागी व्हा. नोंदणीसाठी पुन्हा एकदा नंबर सांगते, nine eight five double zero nine eight six double eight. अधिक माहिती तुम्हाला डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये उपलब्ध असेल. शिक्षा, संतति, प्रेम विवाह, आयोजित विवाह की दृष्टि से विचार करें तो विदेश में स्थित कर्क जातकों के लिए विवाह संबंध जुड़ने के योग निर्माण होने वाले हैं। शिक्षा की दृष्टि से विचार करें तो टेक्निकल और मैकेनिकल क्षेत्र के विद्यार्थियों के लिए यह काल लाभकारी कहा जा सकता है। साथ ही जो जातक खेल में अग्रसर है उन्हें उन्नति के मार्ग प्राप्त होंगे। कुल मिलाकर इन सभी दृष्टियों से यह काल आपके लिए शुभ रहेगा, ऐसा हम कह सकते हैं। उसका सदुपयोग कीजिए। स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी, शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो यह महीना कर्क जातकों के लिए थोड़ा परेशानी का रहेगा। विशेष रूप से कोर्ट कचहरी के कामकाज में बाधा निर्माण होना, निर्णय लेते समय बाधाएं आना, विलंब होना जैसे प्रकार हो सकते हैं।
इसीलिए इस महीने यदि कोर्ट की तारीख हो तो अगली तारीख प्राप्त करना आपके लिए अत्यंत आवश्यक रहेगा। इस महीने प्रतिस्पर्धी और शत्रु आपको परेशान करने का प्रयास करेंगे, इसीलिए उस दृष्टि से भी आप थोड़ा सावधान रहिए। कुल मिलाकर इन सभी दृष्टियों से यह महीना आपके लिए थोड़ा परेशानी से भरा रहेगा, इसीलिए आप जागरूक रहे, यह सलाह दी जाती है। नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो कर्क जातकों को इन दोनों मोर्चों पर कई बाधाओं का सामना करना पड़ेगा। रास्ता कांटों से भरा है, कठिन है, बाधाओं का है, लेकिन फिर भी आप लगातार चलते रहे, क्योंकि आपके कर्म स्थान में कई ग्रहों की उपस्थिति है। विशेष रूप से राहु, गुरु, रवि, बुध, हर्षल जैसे ग्रह आपके कर्म स्थान में विराजमान है। इसीलिए रास्ता भले ही कांटों से भरा हो, फिर भी आगे बढ़ते रहो, यह सलाह आपको दी जाती है, क्योंकि इस यात्रा से आज नहीं तो कल आपको लाभ अवश्य प्राप्त होगा। इस बात को ध्यान में लीजिए। विदेश में स्थित कर्क जातकों की दृष्टि से विचार करें तो उनके लिए विवाह योग, विवाह जुड़ने के योग निर्माण होने वाले हैं। साथ ही कई खर्च के योग, नए प्रोजेक्ट मिलने के योग भी निर्माण होने वाले हैं। फिर भी आपको बाधाओं का सामना करना पड़ेगा, इस बात को ध्यान में रखिए। भाग्य एवं शुभ संकेत की दृष्टि से विचार करें तो कर्क राशि के लिए यह महीना अधिक लाभकारी कहा नहीं जा सकता है, क्योंकि आपके भाग्येश गुरुदेव जो त्रिकोण के स्वामी होकर केंद्र स्थान में विराजमान है, यह वास्तव में शुभ स्थिति होती है, लेकिन उसी समय उनके साथ राहु ग्रह भी विराजमान है। परिणाम स्वरूप कहीं न कहीं भाग्येश को पुनश्च संघर्ष का सामना करना पड़ेगा। भाग्येश जब स्वयं संघर्ष करता है तब वह कुंडली में कितनी भी अच्छी स्थिति में क्यों ना हो, फिर भी वह आपको उचित फल प्रदान नहीं कर सकता। इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में लीजिए। कर्म की दृष्टि से विचार करें तो कर्क राशि के कर्म स्थान में राहु, गुरु, रवि, बुध जैसे कई ग्रह विराजमान हैं। उसमें रवि देव उच्च अवस्था में है। महत्वपूर्ण बात है कि उसी समय आपके कर्मेश व्यय स्थान में विराजमान है। परिणाम स्वरूप आपका काम विदेश से संबंधित हो, मेडिकल से संबंधित हो, आपका व्यवसाय या नौकरी हो, तो आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है। लेकिन अन्य जातकों को संघर्ष का सामना करना पड़ेगा। वह आपने करना भी चाहिए, वही आपके लिए लाभकारी रहेगा।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
लाभ की दृष्टि से विचार करें तो कर्क राशि के लाभेश लाभ स्थान में ही विराजमान है, लेकिन दो मई को वे राशि परिवर्तन कर आपके व्यय स्थान में प्रवेश करेंगे। लाभेश जब स्वयं व्यय स्थान में जाता है तब खर्च के कई कारण निर्माण करता है। हॉस्पिटल के खर्च, अप्रत्याशित खर्च, पढ़ाई के लिए, यात्रा के लिए ऐसे कई खर्च निर्माण होने की संभावना है। इस बात को पहले से ही ध्यान में लेते हुए आपने वैसी मानसिकता बना लेनी चाहिए ताकि आने वाली परिस्थिति का आप धैर्य से सामना कर सकें। हर दिन हर किसी के लिए समान नहीं होता। जीवन सुख दुख और उतार चढ़ाव से भरा है। उस अनुसार महीने के कुछ दिन सभी के लिए शुभ होते हैं तो कुछ दिन अशुभ, तनाव और संघर्ष से भरे होते हैं। उस अवधि में हम कैसा व्यवहार करते हैं, इससे हमारी सफलता निर्धारित होती है। उस दृष्टि से विचार करें तो कर्क जातकों के लिए सात, सत्रह और छब्बीस यह दिन शुभ रहेंगे। इसीलिए प्रयास करना है कि इन दिनों में सबसे आवश्यक कामों को पूरा किया जाए। साथ ही छः, चौदह और तेईस यह दिन अशुभ रहेंगे तो हो सकता है इन दिनों में आपका संघर्ष बढ़े। इसीलिए आपको इन दिनों की उचित योजना बनानी होगी ताकि आपका मानसिक स्वास्थ्य बना रहे। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में छोटे-छोटे लेकिन बड़ा परिणाम करने वाले उपाय बताए गए हैं। अशुभ चीज़ों की अशुभता कम करने का, शुभ चीज़ों की शुभता वृद्धिगत करने का उनमें सामर्थ्य होता है। उस अनुसार उपाय का विचार करें तो मई महीने में सूर्यदेव मेष राशि में उच्च अवस्था को प्राप्त होते हैं, जिस कारण वातावरण उष्ण होता है। सूर्यदेव राजा है और अन्य ग्रहों को वे मार्गदर्शन करते हैं। परिणाम स्वरूप इस काल में सूर्यदेव का बड़ा महत्व है। इसीलिए मई महीने में हर रोज सुबह सूर्य को अर्घ्य देना चाहिए। साथ ही राशि के अनुसार मैं आपको कुछ मंत्र देने वाली हूँ। उस मंत्र का आप हर रोज पांच बार जाप करें। उस अनुसार कर्क राशि के लिए ओम हिरण्यगर्भाय अव्यक्त रूपिणे नमः यह मंत्र सूचित किया जाता है। इन उपायों के आपको अत्यंत शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। इस प्रकार मेष से लेकर मीन तक हर राशि के लिए मई महीना कैसा रहेगा यह समझाने के लिए, गुरु परिवर्तन कैसा रहेगा यह बताने के लिए हमने कुल 24 वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। पुनश्च अवश्य मिलेंगे। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।